हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बादा गोभी और चिकन का करी। तो सबसे पहले मैं ऊपर का जो सूखा हुआ पत्ता था मैं उसे निकाल दी हूँ। तो ये जो ता, ताज़ा पत्ता है तो इसे मैं अभी बारीक बारीक काट लूँगी। तो इसे ऐसे बारीक काटना, बारीक काटने से क्या होता है, जल्दी गलता है, और अगर मोटा कटता है ना तो गलने में थोड़ा सा टाइम लेता है। चाकू मैं तो हमेशा शार्प करके रखती हूँ, क्योंकि मुझे ना जल्दी जल्दी काटना मुझे पसंद है सब्ज़ी, तो इसलिए मैं हमेशा अपने चाकू को शार्प करके रखती हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अब मेरा यहाँ बादा गोभी जो है काटना अब ख़त्म हो के आया है। मेरे हस्बैंड बोले कि मेरा आज बहुत काम है तो जाओ तुम आज बाज़ार लेके आओ। तो मैं बहुत साल बाद बाज़ार गई तो वहाँ पर सब सब्ज़ी का दाम हम पूछे तो सब सब्ज़ी का दाम तो सुन के तो ऐसा लगा कि मेरा सर अब घूर जाएगा। तो मैं सोचने लगी कि क्या लूँ क्या लूँ, पचास और चालीस से तो नीचे सब्ज़ी का दाम है ही नहीं। तो मैं लास्ट में फिर बांधा गोभी ले ली और चिकन ले ली। तो आज मैं बांधा गोभी और चिकन का करी मैं बना दूँगी। तो अब मैं यहाँ पर लहसुन छील ली हूँ। तो यहाँ लहसुन ना मैं सामने का मुँह और पीछे का मुँह को छील लेती हूँ, तो मैं पूरा नहीं छीलती हूँ। ऐसे में क्या होता है ना, मिक्सर में डालने से तो वो तो सारा जो छिलका रहता है तो वो मिक्स हो जाता है, तो इसलिए पूरा छीलना ज़रूरी नहीं है।
अदरक जब भी मैं छीलती हूँ ना तो अदरक का यहाँ से निकला हुआ है, कभी वहाँ से निकला हुआ, तो मैं ये सब सारी चीज़ को पहले काट लेती हूँ।
तो जैसे यहाँ सिंगल सिंगल ऐसे सब हो जाता है तो इसे छीलना बहुत इजी होता है। तो इसी तरह से मैं सब छील लेती हूँ। तो ऐसे ही मुझे बहुत आसान पड़ता है। तो मेरा अब यहाँ अदरक छीलना कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ मैं तेल को कढ़ाई में डाल रही हूँ। तेल मेरा जब हार्ड गर्म हो जाता है तभी मैं इसमें फिर प्याज डाल देती हूँ। तो अब मेरा जब तेल गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। तो मेरा यहाँ पर गैस स्टोव का जो फ्लेम लो था तो मैं हाई कर दी हूँ। अब मैं इसमें प्याज डाल के इसे फ्राई कर लूँगी प्याज को।
तो अब मैं यहाँ पर चिकन धो रही हूँ। मेरा ना सुबह का बर्तन रखा हुआ है नाश्ता का, क्योंकि मुझे बहुत जल्दी जल्दी मुझे पकाना था। तो अगर मैं बर्तन धोने लगती ना तो यहाँ पर मेरा पकाने में लेट हो जाता। तो मैं आज यहाँ पर सबसे पहले मैं नाश्ता का जो बर्तन था मैं रख दी। तो यहाँ मैं अभी खाना मैं चढ़ा रही हूँ। तो यहाँ पर मेरा अब गोश्त को धोना हो गया है और यहाँ पर मेरा प्याज जो है फ्राई हो रहा है। तो जब ये प्याज जब मेरा फ्राई हो जाएगा तो मैं फिर उसमें चिकन को डाल दूँगी। प्याज फ्राई हो गया है तो मैं इसमें अब चिकन को डाल दूँगी। प्याज को हमेशा डार्क मतलब आपको फ्राई करना चाहिए, क्योंकि वो बांधा गोभी का जो सब्ज़ी है उसमें डार्क फ्राई करना चाहिए। तो अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी। नमक आपको बाद में भी डालना है सब्ज़ी में। मैं अभी चिकन में डाल रही हूँ नमक को, क्योंकि वो नमक उसमें जाता है चिकन में। वो आप बाद में अगर देते ना तो चिकन में नहीं जाता है नमक। तो मैं ऐसे ही पहले चिकन में डाल लेती हूँ। अदरक लहसुन के पेस्ट डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मैं चलाऊँगी। अदरक लहसुन के पेस्ट डालने के बाद में मैं इसमें डाल दूँगी अब एक छोटी चम्मच मिर्च पाउडर। आप अपने तीखे के हिसाब से डाल सकते हैं। आधे चम्मच मैं अब डाल दूँगी इसमें हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर भी डालने के बाद इसे अच्छे से चलाना है। फिर इसमें मैं डाल दूँगी गरम मसाला। यहाँ पर मैं गोटा डाल दी हूँ, तो आप चाहे तो इसे पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसे अच्छे से अभी मैं भून लूँगी मसाले को। मसाले को आपको अच्छे से भूनना है, क्योंकि उसमें आपका जो चिकन में थोड़ा सा नमक और मसाला जाना चाहिए। तो यहाँ पर मेरा भूनना हो गया है तो मैं इसे हल्का सा पानी डाल दी हूँ। चिकन ढकने बराबर आपको पानी डालना चाहिए और मैं इसमें, इसे अभी मैं लो फ्लेम में ढक कर छोड़ दूँगी ताकि मेरा लो फ्लेम में थोड़ा सा चिकन पक के, वो लो फ्लेम में पकने से ना बहुत अच्छा चिकन पकता है। ये चिकन को ना हाई फ्लेम में नहीं पकाना चाहिए। अभी मैं इसे ढक कर छोड़ दूँगी पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद मैं इसे खोल कर देखूँ कि मेरा चिकन अब बन गया है। तो ऐसे ही आपको चिकन को बना लेना है।
बांधा गोभी मैं यहाँ पर धो कर रखी थी बारीक काट कर तो मैं इसे अब डाल दूँगी चिकन में। चिकन में इसे बांधा गोभी को डालने के बाद भी मैं इसे अच्छे से पका लूँगी लो फ्लेम में। ऐसे ही पका लेना है तो मैं अभी हल्का सा पानी दूँगी ताकि वो मेरा जो सब्ज़ी है ना, सब्ज़ी भी थोड़ा सा मसाला जाता है उसमें। तो इसे मैं ज़रा सा पानी डाल के लो फ्लेम में ऐसे ढक कर छोड़ दूँगी। फिर उसे 10 मिनट के बाद मैं चेक करूँगी कि ये मेरा सब्ज़ी गला है या नहीं। तो 10 मिनट के बाद मैं खोल के देखूँगी कि हाँ मेरा सब्ज़ी अभी गलना बाकी है तो मैं इसमें अभी और आधा गिलास पानी डालकर मैं ऐसे ही हिलाकर ढक कर छोड़ दूँगी। तो फिर उसे फिर एक बार मैं चेक कर लूँगी कि सब्ज़ी गला है या नहीं। जब मेरा, जब सब्ज़ी जब रेडी हो जाएगा तब फिर मैं उसमें अब डाल दूँगी जीरा गोलकी का फक्की। जीरा गोलकी धनिया आप ये सब भी डाल सकते हैं। तो मैं फिर उसमें जब मेरा तरकारी बन जाता है तो मैं जीरा धनिया गोलकी का फक्की बनाकर मैं ऊपर से मैं फिर इसमें डाल देती हूँ।